Driving licence बनाने से पहले आपको learning licence बनाना होता है। learning licence बनने के एक महीने बाद ही आप driving licence के लिए अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आप learning licence में भी ड्राइव कर सकते हो। इसका भी वैलिडिटी सिक्स मंथ होता है, लेकिन आपको सिक्स मंथ के अंदर ही अपना driving licence के लिए अप्लाई करना होता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपना driving licence apply करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, क्योंकि बहुत अच्छा एक फैसिलिटी आया है। यानी लगभग बहुत सारे स्टेटों पर यह फैल चुका है, सारे स्टेटों पर यह फैसिलिटी आ जाएगा। यानी आप घर बैठे बैठे अपना learning licence के लिए अप्लाई कर सकते हो, घर बैठे बैठे आप LL Test भी दे सकते हो और घर बैठे बैठे आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हो। जी हाँ, तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि आप कैसे ऑनलाइन घर बैठे बैठे एक learning licence apply कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे ऐसा ही इंटरेस्टेड वीडियोस आता रहता है। Learner license को अप्लाई करने के लिए आपको परिवहन dot G O V dot in पर आना होगा। इसमें आप ड्राइवर्स learner license पर क्लिक करेंगे, एक न्यू टैब ओपन हो जाएगी। इस पर आप अपने स्टेट चूज़ करेंगे। आपके सामने एक पॉपअप आता है तो आप इसको स्किप करेंगे। इस पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अप्लाई फॉर learner license, इस पर आप क्लिक करेंगे। आपके सामने स्टेप्स आ जाएगी, आप कंटिन्यू करेंगे। इस पर आप अपने कैटेगरी चूज करेंगे और सबमिट करेंगे। इस पे आपको दो ऑप्शंस मिल जाएंगे, वाया आधार ऑथेंटिकेशन और विदाउट आधार ऑथेंटिकेशन। अगर आप सेकंड ऑप्शन चूज करेंगे विदाउट आधार ऑथेंटिकेशन तो आपको RTO जाना पड़ेगा, वहाँ आपको टेस्ट देना पड़ेगा, तब आपका learner license बनेगा। और अगर आप पहला ऑप्शन चूज करते हैं वाया आधार ऑथेंटिकेशन तो आपको RTO जाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, कि आप अपना learner license online ही बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं पहला ऑप्शन ही चूज कर लेता हूँ, सबमिट करेंगे, आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि आपका आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। ओके करेंगे, इस पे आपको चूज कर लेना है आधार नंबर। इस पे आप अपने आधार नंबर डाल देंगे और जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी आप यहाँ डालेंगे। इसके बाद कंसर्न देंगे, इसके बाद आप ऑथेंटिकेट पर क्लिक करेंगे। आपके डिटेल्स से अपने आधार कार्ड से ले लेगा, आपको यहाँ पे कुछ भी फिल करने की जरूरत नहीं है। आप प्रोसीड करेंगे, आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, उसे ओके करेंगे। इस पे आप अपने प्लेस ऑफ बर्थ डालेंगे, नीचे यहाँ पे आप अपने क्वालिफिकेशन चूज करेंगे, इस पे आप अपने ब्लड ग्रुप चूज करेंगे, इस पे आप एक मोबाइल नंबर डालेंगे। अगर आप चाहे तो यहाँ पे कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं। नीचे आपका एड्रेस आ जाएगा, इस पे आप अपने तहसील चूज करेंगे, आप अपने गांव या कस्बे का नेम चूज करेंगे। अगर आप गांव से है तो आप विलेज चूज करेंगे, अगर आप कस्बे या शहर से है तो आप यहाँ पे टाउन चूज करेंगे। इस एड्रेस पे आप कितने टाइम से रह रहे हैं वो आप यहाँ डालेंगे, इस पे आप ईयर्स डालेंगे और यहाँ पे मंथ्स डालेंगे। इस पे आपको सिलेक्ट करना है आप कौन से Driving licence बनाना चाहते हैं। जैसे कि अगर आप सिर्फ टू व्हीलर का Driving licence बनाना है तो आपको यहाँ पे चूज करना होगा मोटरसाइकिल विथ गियर। इसके बाद इस आइकन पर क्लिक करके आप इसको इस बॉक्स पे ऐड कर देंगे। अगर आपको फोर व्हीलर के भी Driving licence बनाना है तो आप यहाँ पे फ्लाइट मोटर व्हीकल यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और इसको भी आप इस आइकन पे क्लिक करके इस बॉक्स पे ऐड कर देंगे। अगर आपको सिर्फ फोर व्हीलर का बनवाना है तो आप यहाँ पे टू व्हीलर इस पे ऐड नहीं करेंगे, आपको सिर्फ लाइट मोटर व्हीकल यानी एल एन वी ऐड करना है।
अब जैसे कि यहाँ पे हमें सिर्फ टू व्हीलर का अप्लाई करना है तो हाँ, मैं यहाँ से इसको हटा दूंगा, इस पर मैं सिर्फ ऐड करूंगा मोटरसाइकिल विथ गियर्स और इसको मैं इस बॉक्स पे ऐड कर दूंगा। सो इस तरीके से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है कि आप टू व्हीलर का बनाना चाहते हैं या फिर फोर व्हीलर का बनाना चाहते हैं या फिर सिर्फ टू व्हीलर या सिर्फ फोर व्हीलर का बनाना चाहते हैं। अगर पहले कभी आपका लाइसेंस कैंसिल किया गया है या फिर सस्पेंड किया गया है तो आप इसको टिक करेंगे, वरना आप इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। अगर आपने ड्राइविंग स्कूल से ट्रेनिंग ली है तो आप इसको टिक करेंगे, वरना आप इसको भी ऐसे ही छोड़ देंगे। इसके बाद आपको अपने सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म फिल करना होगा, तो आप फॉर्म वन पर क्लिक करेंगे। यह है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म, इस पे कुछ क्वेश्चंस पूछा गया है जिसको आपको अपने फिजिकल फिटनेस के अकॉर्डिंग इसको येस या नो करना है। सभी क्वेश्चंस को आपको अपने अकॉर्डिंग येस या नो करने के बाद आप डिक्लेरेशन देंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, आप ओके करेंगे। सेल्फ डिक्लेरेशन सबमिट हो चुका है, बैक करेंगे। अगर आप एक्सीडेंटल डेथ की सिचुएशन पे अपने ऑर्गन्स को डोनेट करना चाहते हैं तो आप इसको येस करेंगे, वरना आप नो ही रखेंगे। इसके बाद सबमिट करेंगे। आपके सामने एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि अगर आप इसको कंफर्म करते हैं तो आप इस पे कोई बाद में कोई भी करेक्शन नहीं कर पाएंगे। इसके लिए आप इसको एक बार सही तरीके से चेक कर लें। कंफर्म करने के लिए ओके करेंगे, डिटेल्स को सबमिट करने के लिए ओके करेंगे। आपकी एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है, ओके करेंगे। इस पे आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा, ये आपको नोट करके रख लेनी है। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे। इस पे आप देख सकते हैं एप्लीकेशन हमने फिल कर दी है। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा, तो आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। Application number, date of birth आ जाएगी, आप सबमिट करेंगे। इसको आप ओके करेंगे। इस पे आपको दो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है, एक है एज प्रूफ और एक है एड्रेस प्रूफ। तो पहले हम एज प्रूफ यहाँ सिलेक्ट करेंगे। प्रूफ पे आप कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं वो आप यहाँ दे सकते हैं। तो इस पे आप आधार कार्ड भी दे सकते हैं। चलिए हम आधार कार्ड ही चूज कर लेते हैं। चूज फाइल पर क्लिक करके आप अपने डॉक्यूमेंट्स चूज करेंगे। आप जेपीजी, जेपीजी और पीएनजी फॉर्मेट पे अपलोड कर सकते हैं। मैक्सिमम साइज 500 केबी तक के रख सकते हैं। डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद अपलोड पर क्लिक कर देंगे। आपका डॉक्यूमेंट सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। कंफर्म करेंगे। इस पे आप देख सकते हैं एज प्रूफ और एड्रेस प्रूफ दोनों अपलोड हो चुकी है। नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद आपको अपना फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा, तो आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। फोटो इस पे आधार कार्ड से ले लिया गया है, तो आप इसको अपलोड करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ अपना सिग्नेचर अपलोड करना होगा। तो आप एक व्हाइट पेपर पर सिग्नेचर करेंगे और उसका एक फोटो क्लिक करके यहाँ पे अपलोड कर देंगे। सिग्नेचर सिलेक्ट करने के बाद अपलोड एंड व्यू फाइल्स पर क्लिक करेंगे। सिग्नेचर अपलोड हो चुका है, जो कि आप अपने फोटो के साइड पे देख सकते हैं। इसके बाद सेव फोटो एंड सिग्नेचर पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद आपको फीस पे करनी होगी, तो प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। Learner license के लिए 150 रुपीज और LL Test के लिए 50 रुपीज, टोटल यहाँ पे 200 रुपीज पे करनी होगी आपको टू व्हीलर लाइसेंस के लिए। अगर आप फोर व्हीलर के अभी साथ में अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे 150 रुपीज साथ में और ऐड हो जाएंगी। इस पे आप पेमेंट गेटवे चूज करेंगे, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। यहाँ पे आप ये कैप्चा फिल करेंगे, जैसा लिखा हुआ है वैसा ही आपको टाइप कर देना है। इसके बाद पे नाउ पर क्लिक करेंगे, टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, प्रोसीड फॉर पेमेंट्स पर क्लिक करेंगे। आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा पेमेंट गेटवे पर, जहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। इस पे आपको पेमेंट के सभी ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि आप अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर इंटरनेट बैंकिंग से भी पे कर सकते हैं। अगर आप अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नेट बैंकिंग से पे करना चाहते हैं तो आप यहाँ क्लिक करेंगे। किसी दूसरे बैंक के इंटरनेट बैंकिंग के लिए यहाँ क्लिक करेंगे। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के डेबिट कार्ड के लिए यहाँ क्लिक करेंगे। किसी और बैंक के डेबिट कार्ड के लिए यहाँ क्लिक करेंगे। जैसे कि मुझे इंटरनेट बैंकिंग से पे करना है HDFC bank की, तो मैं यहाँ क्लिक करूंगा। इस पे आप अपने बैंक चूज कर लेंगे। इसके बाद मेक पेमेंट, अपने यूजर आईडी पासवर्ड डाल के आप अपने पेमेंट को कंप्लीट करेंगे। पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आप अपने पेमेंट रिसिप्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ क्लिक करेंगे। इस पे आप अपने एप्लीकेशन सिलेक्ट करेंगे और यह ये कैप्चा फिल करेंगे और प्रिंट रिसिप्ट पर क्लिक करेंगे। यह है आपका पेमेंट रिसिप्ट, इसको आप अपने रिकॉर्ड के लिए सेव करके रख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे। इस पे आप अपने डेट ऑफ बर्थ चूज करेंगे और सबमिट करेंगे। एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है। आप आपको अब RTO office जाने की जरूरत नहीं है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं no need to visit RTO office. इसके बाद आपको online learner licence test भी देना होगा, जिसपे मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे रहेगा। उस वीडियो पे learner licence test online कैसे कंप्लीट किया जाता है उसका Complete Process दिखाया गया है। Learner license कंप्लीट करने के बाद आपको ऑनलाइन अपना learner license download कर सकते हैं। सो इस तरीके से आप बिना RTO जाए घर से ही आप अपने learner license बना सकते हैं। सो I hope कि आप लोगों को वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना, वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल पर नया है तो Subscribe जरूर करना। तो चलिएगा आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।